जय श्री श्याम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Infinity Homes and Builders में। तो फ्रेंड्स, आप लोगों की डिमांड थी कि सर एक ऐसा 3 BHK flat लेके आइए जिसकी कीमत कम हो और बड़े साइज का फ्लैट आपको मिल जाए, जिसमें आपको कार पार्किंग भी मिलने वाली हो। तो फ्रेंड्स, ऐसे ही साइड इन्फिनिटी होम ने रेडी करी है, जिस पे अभी साइड पे हम खड़े हैं। यहाँ पे आपको 3 BHK और 2 BHK की यूनिट मिलने वाली है। 3 BHK आपको मिल जाएगा अंडर 34 लाख। बिल्कुल सही सुना दोस्तों, 34 लाख से भी कम कीमत इस फ्लैट की रहने वाली है। और जो 2 BHK flat आपको मिलने वाला है वो 21 लाख से भी कम कीमत में मिल जाएगा दोस्तों। तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगी अपनी कार पार्किंग जो 3 BHK में मिलने वाली है, और 2 BHK में आपको बाइक पार्किंग के साथ फ्लैट मिल जाएंगे दोस्तों। यहाँ से आप देखेंगे तो सारी स्कूल्स की facility, market area, bank facility दोस्तों अपने फ्लैट के नजदीक ही मिलेगी। ई रिक्शा की कनेक्टिविटी मिल जाएगी जो कि आपको मेन रोड से कनेक्ट करने वाली है और metro लाइन से भी कनेक्ट करेगी दोस्तों। और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको बिजली का कनेक्शन, पानी का कनेक्शन, समर सीवर, ये सारी फैसिलिटीज भी अपनी बिल्डिंग में मिलने वाली है दोस्तों। बढ़िया फ्लैट है और कम कीमत का फ्लैट आपके लिए लेके आ गए हैं। तो LIC से लोन भी इस पे मिलने वाला है दोस्तों। तो बिल्कुल वीडियो को एंड तक जरूर देखें ताकि फ्लैट के बारे में सारी डिटेल्स आपको अच्छे से मिल सके। तो शुरू करते हैं शानदार सी प्रॉपर्टी का एक कंप्लीट टूर। तो फ्रेंड, जैसे ही पार्किंग से ऊपर आते हैं तो ये हमारे फ्लैट के एंट्रेंस रहने वाली है। पीछे आपको 2 BHK flat मिलने वाला है और ये हमारा 3 BHK flat रहने वाला है जो कि Front Side का फ्लैट होगा दोस्तों। तो अब आ गए हम हमारे ड्राइंग रूम में। ड्राइंग रूम का साइज आप देखेंगे दोस्तों तो 10 बाय 12 का साइज आपको देखने को मिलेगा हमारे ड्राइंग रूम का। और यहाँ पे आप देखेंगे तो एल टाइप का सोफा लगा के आपको दिखा रखा है, बीच में सेंटर टेबल है, पफीज लगाने का ऑप्शन है दोस्तों। और वॉल पे आप देखेंगे तो यहाँ पे वॉलपेपर का यूज नहीं करा, यहाँ पे आपको पीओपी का काम करा के दे रखा है दोस्तों, जिसमें आप अपनी मेमोरीज वगैरह प्लेस कर सकते हैं या फिर अपने हिसाब से अपने कोई भी फोटोज वगैरह को यहाँ पे लगा सकते हैं दोस्तों। वॉल पे आप देखेंगे तो आपको स्प्लिट एसी की फिटिंग मिलने वाली है। और देखेंगे यहाँ पे इस वाली वॉल पे तो आपको बड़े साइज का टीवी पैनल देखने को मिलेगा फ्रेंड्स, सनमाइके का काम करा के दे रखा है। और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको फोकस लाइट्स के साथ वुडन टेक्सचर में डिजाइन भी देखने को मिलेगा। तकरीबन यहाँ पे 55 इंच का टीवी आपका इजिली लग जाएगा दोस्तों। और ये हमारा ड्राइंग रूम जो है दोस्तों, काफी अच्छा स्पेस आपको देखने को मिलेगा। टाइल्स आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको व्हाइट कलर की दो बाय चार की टाइल्स भी लगा के देने वाले हैं दोस्तों। बात करें फॉल सीलिंग की तो फॉल सीलिंग का डिजाइन देखिए, ब्यूटीफुल सी फॉल सीलिंग मिलने वाली है। ब्लू और वार्म व्हाइट लाइट के साथ आपको ये फॉल सीलिंग का डिजाइन देखने को मिलेगा। बीच में आपको फैन भी लगा के देने वाले हैं दोस्तों। तो ये कंप्लीट हुआ हमारा ड्राइंग रूम का टूर। अब चलते हैं दोस्तों अपने फर्स्ट बेडरूम की तरफ।
फ्रेंड्स, ये हमारा फर्स्ट बेडरूम है जिसका साइज आप देखेंगे तो 10 बाय 10 का आपको साइज देखने को मिलेगा। बीच में आप देखेंगे तो आपको बेड लगाने का ऑप्शन मिलेगा और आप देखेंगे तो दोनों ही साइड में आपको वार्डरोब देखने को मिल जाएगी, जिसमें आप देखेंगे तो काफी अच्छा स्पेस आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। यहाँ पे आप देखेंगे तो काफी डीप स्पेस आपको मिलने वाला है और टॉप तक आपको वार्डरोब का साइज भी देखने को मिल जाएगा। और नीचे आप देखेंगे तो आपको लैपटॉप, मोबाइल रखने के लिए स्पेस मिलेगा और नीचे बड़े-बड़े आपको ड्रॉर्स भी मिलने वाले हैं। और वार्डरोब के जस्ट ऊपर आप देखते हैं दोस्तों तो ब्यूटीफुल सी फॉल सीलिंग आपको देखने को मिलेगी, जिसपे आप देखेंगे तो प्रोफाइल लाइट्स का काम करा के दे रखा है और काफी अच्छी लाइटिंग भी यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। और बेड के सामने आपको टीवी कैबिनेट भी देखने को मिल जाएगा दोस्तों। और इसी बेडरूम में आपको ऊपर स्प्लिट एसी की फिटिंग भी मिलने वाली है। तो ये हमारा बेडरूम था दोस्तों। अब चलते हैं अपने इसी से बाहर निकलते ही कॉमन वॉशरूम में। तो फ्रेंड्स, ये हमारे 3BHK flat का कॉमन वॉशरूम रहने वाला है, जिसमें आप देखेंगे तो पूरा टॉप तक आपको टाइल्स का डिजाइन देखने को मिलेगा और काफी अच्छी यहाँ पे टाइल्स और अपने सैनिटरीज के आइटम देखने को मिलेंगे दोस्तों। यहाँ पे आप देखेंगे तो वॉल हैंगिंग सीट भी आपको लगा के देने वाले हैं। तो ये हमारा कॉमन वॉशरूम था दोस्तों। अब चलते हैं अपने सेकेंड बेडरूम की तरफ। तो फ्रेंड्स, ये हमारा सेकंड बेडरूम है और जो कि हमारा मास्टर बेडरूम भी रहने वाला है। इसमें भी आप देखेंगे तो काफी अच्छा साइज अपने बेडरूम का देखने को मिलेगा दोस्तों। यहाँ पे आपको बेड की सिटिंग देखने को मिलेगी और दोनों साइड सेम आपको वार्डरोब देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे भी काफी अच्छा स्पेस आपको वार्डरोब का देखने को मिलेगा दोस्तों। और बेड के पीछे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको ब्यूटीफुल सी क्विल्टिंग का डिजाइन देखने को मिलेगा। काफी अच्छी क्विल्टिंग यहाँ पे लगा के दिखा रखी है दोस्तों। और जस्ट इसके ऊपर आप देखेंगे तो आपको फॉल सीलिंग भी देखने को मिलेगी और हर रूम में आपको फैन लगा के देने वाले हैं दोस्तों। और बेड के सामने आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको टीवी कैबिनेट देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको लूवर्स का काम करा के दे रखा है, जो कि काफी अच्छी ब्यूटी यहाँ पे इनहेंस हो रही है। और नीचे आपको सेटअप बॉक्स वगैरह भी लगाने का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों। और बेडरूम में ही आपको ड्रेसिंग टेबल रेडी करके दिखाई है दोस्तों, जहां पे अपने घर की लेडीज यहाँ पे बैठ के इजिली रेडी हो सकती हैं। और साथ में आप देखेंगे तो वेंटिलेशन के लिए यहाँ पे आपको विंडो मिलने वाली है। ऊपर विंडो एसी लगाने का पॉइंट मिलेगा दोस्तों और वेंटिलेशन पूरी अपने बेडरूम में रहेगी। और यहाँ से आप देखेंगे तो आपको अटैच वॉशरूम भी मिलने वाला है दोस्तों, जो कि काफी अच्छा स्पेसियस आपको वॉशरूम देखने को मिलेगा, जिसमें आप देखेंगे तो सारे सैनिटरीज के आइटम आपको बढ़िया लगा के देंगे और टॉप पे आपको प्रोफाइल लाइट्स के साथ ये वॉशरूम मिलने वाला है। तो यहाँ कंप्लीट हुआ हमारे दोस्तों ड्राइंग रूम का टूर, दोनों बेडरूम का टूर। अब चलते हैं हमारे लेडीजों का फेवरेट स्पेस जो कि किचन रहने वाला है। तो किचन में एंटर करने से पहले दोस्तों सबसे पहले आपको फ्रिज का स्पेस दिखाता हूँ। यहाँ पे आपको सेपरेट अपना फ्रिज लगाने के लिए स्पेस मिल जाएगा। तो अब एंटर हो गए हम हमारे किचन में। किचन आप देखेंगे तो एल टाइप का आपको किचन देखने को मिलेगा। व्हाइट कलर का टॉप है दोस्तों, सबसे ज्यादा डिमांड में व्हाइट कलर का टॉप होता है। नैनो मार्बल के साथ आपको डबल मोल्डिंग में टॉप लगा के दे रखा है। और टॉप पे ही आप देखेंगे तो आपको सिंक मिलने वाली है, हैंडमेड की सिंक है। ऊपर आपको टैप्स मिलने वाले हैं और यहाँ पे आप देखेंगे तो आपको आरओ लगाने का ऑप्शन भी मिल जाएगा दोस्तों।
ऊपर पूरा प्रोफ़ाइल लाइट्स का काम करा के दे रखा है और अपर सेक्शन पे आपको बड़े साइज़ की चिमनी भी यहाँ पे मिलने वाली है दोस्तों। सारा स्टोरेज मिलेगा, बढ़िया आपको काम करा के मिलने वाला है और अंडर काउंटर स्टोरेज आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा स्पेस आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे सारा अंडर काउंटर स्टोरेज मिलेगा जिसमें आप अपने डब्बे वगैरह, आटा बास्केट वगैरह, चावल की बास्केट वगैरह सब चीज़ यहाँ पे लगा सकते हैं। तो पूरा आप देखेंगे किचन में टाइल्स का काम करा के दे रखा है टॉप तक, जिसमें हमारी घर की लेडीजों को सफ़ाई करने में दिक्कत नहीं आएगी दोस्तों। और ऊपर आप देखेंगे तो आपको फॉल सीलिंग पे प्रोफ़ाइल लाइट्स का काम करा के दे रखा है और यहाँ पे एक ब्यूटीफुल सी लाइट भी देखने को मिल जाएगी। तो अब चलते हैं हमारे थर्ड बेडरूम की तरफ़। तो फ्रेंड्स ये है हमारा थर्ड बेडरूम जो कि हमारे 3 BHK का Front Side का बेडरूम रहने वाला है, जो कि बालकनी में आपको देखने को मिल जाएगा दोस्तों। इसमें आप देखेंगे तो बड़े साइज़ का आपको बेडरूम देखने को मिलेगा, बड़े साइज़ का यहाँ पे बेड लगाने का ऑप्शन मिलेगा दोस्तों। साइड में आप देखेंगे तो आपको वार्डरोब भी देखने को मिल जाएगी। तीनों ही रूम में आपको वार्डरोब देखने को मिलेगी दोस्तों। पीछे आप देखेंगे तो बड़े साइज़ में प्यारी सी कुल्टिंग बना के दिखा रखी है और बेड के सामने आपको टीवी कैबिनेट मिलने वाला है, जिसपे आप देखेंगे तो काफ़ी अच्छा डिज़ाइन आपको दे रखा है। यहाँ पे आपका बड़े साइज़ का टीवी लग जाएगा, लूअर्स का काम करा के दे रखा है दोस्तों, जो कि काफ़ी अच्छी ब्यूटी मिलने वाली है हमारे बेडरूम में। और फॉल सीलिंग की बात करें तो फॉल सीलिंग भी आप देखेंगे दोस्तों, काफ़ी ब्यूटीफुल सी फॉल सीलिंग मिलने वाली है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था, बेडरूम में और अपने ड्राइंग रूम में, तीनों ही बेडरूम में आपको फ़ैन लगा के देने वाले हैं दोस्तों। तो अब यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको बड़े साइज़ की विंडो मिलने वाली है, ऊपर विंडो एसी लगाने का पॉइंट है और इस रूम में भी पूरी धूप आएगी दोस्तों, पूरी वेंटिलेशन रहने वाली है। तो अब चलते हैं अपने बालकनी स्पेस में। तो फ्रेंड्स हम आ गए हमारे बालकनी एरिया में। बालकनी आप देखेंगे काफ़ी अच्छा स्पेस आपको बालकनी का देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको वॉशिंग एरिया भी देखने को मिल जाएगा दोस्तों। और आप देखेंगे सबसे पहले यहाँ पे रेलिंग की जो हाइट है, हमने यहाँ पे तकरीबन साढ़े तीन फीट तक की हाइट दे रखी है, जो कि बच्चों की सेफ्टी के लिए अच्छा ऑप्शन है दोस्तों। तो पूरा आप देखेंगे जो एलिवेशन पे हमारा पूरा टाइल्स का काम करा के दे रखा है। बारिश के सीज़न में यहाँ पे बिल्डिंग में सीलन की दिक्कत बिल्कुल नहीं आने वाली दोस्तों। ऊपर आपको लाइट मिलने वाली है और यहाँ पे बड़े साइज़ के आपको वॉशिंग मशीन लगाने का ऑप्शन भी मिल जाएगा। सामने आप देखेंगे तो यहाँ पे वॉशिंग एरिया रहने वाला है, जहाँ पे टैप्स और स्विच एंड सॉकेट आपको मिलने वाले हैं दोस्तों। तो फ्रेंड्स यहाँ पे कंप्लीट हुआ हमारे 3 BHK flat का टूर। कैसा लगा फ्लैट, कैसी लगी वीडियो, हमें कमेंट्स करके जरूर बताएँ। वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों, और इस वीडियो को जरूर अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें, ताकि अगर किसी का बजट कम हो और उनको 3 BHK flat की नीड हो दोस्तों, तो ये नीड उनकी इस वीडियो के थ्रू जरूर पूरी हो जाए। इस फ्लैट की Visit करने के लिए हमारे कस्टमर केयर नंबर पर कॉल करके अपने Visit को बुक करें दोस्तों। ऑनलाइन पेमेंट करके आप अपने फ्लैट को भी बुक कर सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे ऐसे शानदार फ्लैट के साथ अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री श्याम।